राष्ट्रगान किसने लिखा हुआ है?
वो रविंद्र उन्होंने राष्ट्रगान ये जनगण मन अधिनायक वाला वो थे कानपुर के पार्षद जी पार्षद जी हैं कानपुर के हैं उन्होंने लिखा था।
नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे reality of Indian school. Bharat में लगभग 25 करोड़ स्टूडेंट आज स्कूल जाते हैं, जिसमें से 13 करोड़ स्टूडेंट प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं और 12 करोड़ स्टूडेंट government school में पढ़ाई करते हैं। दरअसल जो हमारे स्कूलों का सिस्टम है, वहाँ पर सिर्फ थ्योरी को रटाया जाता है, प्रैक्टिकल नाम की कोई चीज़ होती नहीं है, इसलिए स्टूडेंट में कोई भी स्किल डेवलप्ड हो ही नहीं पाती। धर्म के नाम पर स्टूडेंट को बांट दिया जाता है। अगर कोई हिंदू है तो उसकी किताबें अलग होगी, कोई मुस्लिम है तो उसकी किताबें अलग होगी, अगर कोई सिख है तो उसकी भी किताबें अलग होगी। प्राइवेट स्कूलों की फ़ीस इतनी अधिक होती है कि कोई गरीब व्यक्ति तो सोच भी नहीं सकता, लेकिन जो पेरेंट्स अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में पहुंचाते हैं उन्हें लगता है कि उनकी लाइफ सिक्योर हो चुकी है, लेकिन ऐसा होता नहीं है, क्योंकि जो वहाँ पर पढ़ाने वाली फैकल्टी होती है वही वो रट्टा सिस्टम पर चलती है। लेकिन वहाँ पर जो जो पढ़ाते हैं वो वही लोग होते हैं जो बेरोज़गार होते हैं, जिन्हें प्राइवेट स्कूल हायर कर लेते हैं सिर्फ पंद्रह से बीस हज़ार रुपये देकर। अगर government school की बात की जाए तो आज भी चार लाख टीचरों की कमी है और जो टीचर पढ़ाते हैं,
मैडम रोज स्कूल में पढ़ाती हैं तो स्कूल की स्पेलिंग लिखवा कर भी देखते हैं।
वो संख्या जिसमें एक नहीं है पूरा हमें यहाँ पे दिखे, हम ऐसे नहीं मानेंगे।
मस्त जोक मारा रे।
अगर हम अपने स्टेट गवर्नमेंट स्कूलों की बात करें तो 25 परसेंटेज टीचर स्कूल में पढ़ाने ही नहीं जाते, जिसके कारण सरकार को हर साल नौ हज़ार नौ सौ अड़सठ करोड़ का नुकसान होता है। 20 परसेंटेज टीचर स्कूल आते तो है, लेकिन सिर्फ अपनी नींद पूरी करने। बाकी 55 परसेंटेज टीचर पढ़ाने ज़रूर जाते हैं, लेकिन गवर्नमेंट इन्हें पढ़ाने नहीं देती, क्योंकि गवर्नमेंट इन्हें काम पे लगा देती है, जैसे चुनाव की ड्यूटी लगाना, पोलियो की दवा पिलाना, मिड डे मील बांटना या जनसंख्या के सर्वे करना। ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट ने एजुकेशन सिस्टम में कोई बदलाव करने की कोशिश नहीं की। स्टूडेंट पर प्रेशर कम हो और ड्रॉप आउट रेट कम हो जाए, इसके लिए सरकार ने 2009 में continuous and comprehensive evaluation CCE लागू किया, जिसमें स्टूडेंट को उसके पढ़ाई के अलावा उसके अदर एक्टिविटी के भी नंबर दिए जाएंगे, जैसे प्रोजेक्ट, उसकी कम्युनिकेशन स्किल। अगर हमें एजुकेशन सिस्टम में कुछ बदलना है तो दूसरी कंट्रियों से सीखना होगा, जैसे अमेरिका, सिंगापुर, जर्मनी। हमारे एजुकेशन सिस्टम में स्टूडेंट को टेंथ के बाद सिर्फ तीन ऑप्शन दिए जाते हैं, या तो वो साइंस ले ले, या आर्ट्स ले ले, या कॉमर्स ले ले। अधिकतर बच्चे साइंस चूज़ करते हैं ताकि उन्हें बेहतर ऑप्शन मिल सके।
लेकिन अमेरिका में ऐसा नहीं होता। वहाँ पर हर स्टूडेंट को अपने सब्जेक्ट खुद चॉइस करने होते हैं। जैसे अगर किसी को फिजिक्स पढ़ना है और हिस्ट्री भी पढ़ना है तो वो दोनों सब्जेक्ट साथ में ले सकता है। ऐसे कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है कि वो एक ही सब्जेक्ट पढ़ सकता है। अगर हम जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो वहाँ पर टीचरों की सैलरी तीन लाख से साढ़े तीन लाख रुपए होती है, लेकिन इस प्रकार का उनका स्टैंडर्ड भी होता है। हमारी सरकार को भी अपना एजुकेशन बजट बढ़ाना चाहिए ताकि हम भी इस प्रकार के स्टैंडर्ड सेट कर पाएँ और अच्छी क्वालिटी के टीचर निकाल पाएँ।